Good morning students, today we will start exercise 7.2 of chapter 7, cubes and cube roots. So, हमार exercise 7.2, तो फोर्स्ट कोशिन है, find the cube roots of each of the following numbers by prime factorization methods. कोशिन फोर्स हमें करना है, हमें cube roots find करने हैं, जो number हमें given है, उनकी कौन से methods है, prime factorization method. यह हम ऐसा कैसा कॉशिन है, exercise 7.1 में भी करके आचुके हैं, ठीक है, first हमें number given is 64, तो सबसे पहले हम इसकी time अगरें, यह factors निखा लेगे, factors निखा लेगे, factors निखा लेगे, factors निखा लेगे, कांसे method से by, prime factorization methods निखा लेगे, उसके इसके हम factors निखा लेगे, तो यह अपर हमारे पास 64 के factors के आगा है, 2 multiply, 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 2, ठीक है, तोसके हम triplets form करेंगे, रुपी करें factors के, difference form करेंगे, equal factors के, एक triplet तो बन गए यह, दूसरे triplet बन गए यह, तो हर एक triplet में से एक factor बाराज है, यहां से आया 2 हर, और यहां से आया 2 हर, 2 multiply, 2, 2 multiply, 2, 2 multiply, अभी करेंगे, इतना आगया, 4 आगया, तो हमारे पास Q2 का 64 के इतना आएगा, हमारे पास Q2 आएगा, 64 का 4, उसके बाद second हमें नमबर लोगे हैं, वो है 512, हम find करेंगे, इसका Q2, कौन से methods again, the same method, Ryan factoration method से, factors के कारेंगे 512 के, तो देपो 2 से जासे है, 2 से करा सब्सक्राइब, 256 times, second 2 से जासे है, 128 times, 2 से जाए 64, 2 से जाए 32, 2 से 216 जाओता 32, 2 8 जा 16, 2 4 जा 8, 2 2 जा 4, 2 1 जा 2, तो 512 के factors हमारे पास Q2 आज चिके हैं, 2 multiply, 2 multiply, 2 multiply, 2 multiply, 2 multiply 2, 2 into 2 into 2 into 2, तो यह हमारे पास factors हमे लिख दही है, अब क्या करेंगे, इंथी grouping करेंगे factors के रिप्रेट्स फ़र्म करेंगे, 2 multiply 2 multiply 2, 2 multiply 2, 2 multif like between the same, 4我跟你 चिके हमारे यह हमारे पास C, तो इसके बाद 3 लिए को हमें नंबर के रिए है 10648 इसका हम क्यों क्यूंग करेंगे अगी तसी यह मैंतर प्राइंट सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे बहले तू से आ सकता है जिको लाफ जिसे नहीं जा सकता है अब जो है लास बिसे नहीं जा सकता है अब इसको हम 11 से खरेंगे कि यह चाहिगा 121 X 11 11 1-11 एंब दिसे झाहिए so हुम यह मार से हनना सकते हमा है यह मल्डिपलाई 2 मल्डिपलाई 2 11 म्लिप्लाई 2 11 मल्डिपला werd divisive 11 अब हम क्या तरिक इक अगे टाहिके members का यह से एक इंग फैक्ट भारा जाने यहां सा आगा 2, यहां सा आगा 11, वह पर से मुटिपाइक का कितना आगा? 11, 2 x 11 जाने का कितना आगा? 22. तो यह क्यों गूट को किसका? 1068 का कितना आगा? 22. 3, 2. Now question, का हम 8 पार जेते हैं, question first part, अभी number गिले में 4, 6, 6, 5, 6, तो इसको हमको Q root find करना है, सबसे पहले factors निकालने हैं, तो factors निकालने पर हमाले पास यह factors आएंगे, चिक्टियां, सबको prime factors निकालने आते हैं, अगर इसको अगे नहीं आते हैं, और इसको problem आती है कि आप मुझे से पूछ सकते हैं कि कैसे हम prime factors में डालते हैं, इस तरह साब को prime factors में डालने हैं, तो उसके prime factors आते हैं 2 x 2 x 2, 2 x 2 x 2, 3 multiply, 3 multiply, 3 multiply, 3 multiply, 3 multiply, 3 multiply. अब factors आने के पाद हम क्या करते हैं? हम group करते हैं, grouping करते हैं factors की into triplet, एक triplet हमारे पास यह बन गई, एक triplet हमारे पास यह बन गई, एक triplet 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 बन गई, और एक triplet बन गई, हर एक triplet में से एक एक factor, एक नमर भारा जाए, तो यहां साया 2, यहां साया 2, यहां साया 3, और यहां साया 3, तो इस तरह से हम Q group find कर सकते कि इस ती भी नंपर का बाइ प्राइब करेंगे तो इस कांसर फोसितर बाइब क को में कुछ स्कूल नम्मर करते हैं तो नहीं समय करते हैं तो फो क्या आएगा false, क्या आएगा इसका answer? false आएगा, second, a perfect cube does not end with two zero, कि perfect cube जो होगा, कभी भी end नहीं होगा two zeros पर, तो यह हमारा गुपल correct statement है, तो यहाँ पर क्या आएगा true, third अभी given है, if a cube of a number end with five, जी किया अगर किसी cube का जो number है, किसी number का cube यो end और five पर, तो उसका cube भी 25 पर end fourth है, there is no perfect cube which end with eight, कैसा को यह perfect cube नहीं है, जो end होता है, eight पर, तो यह statement हमारा false है, क्योंकि हम two का cube find करते है, तो क्यों का cube कितना तक eight आता है, क्योंकि end किस पर होता है, eight पर ही होता है, तो इसने तो बोला है, कैसा को perfect cube नहीं, जो end होता हो, eight पर, तो यह statement हमारा हो गया false, fifth है, the the cube of a two digit number may be a three digit number क्या रख हम किसी two digit number का cube find करेंगे तो वो three digit number हो सकता है तो यह statement again false है now six statement हमें given है the cube of a two digit number may have seven or more digits क्या रख हम two digit number कर क्यों find करते हैं तो हो seven उसमें seven या उसे जादा digit हो सकते हैं तो हे statement false है we have last statement that is the cube of a single digit number कि अगर हम single digit number का cube find करती है तो हो सकता है तो हो सकता है one byем can we find one अजाता है जो पेक single digit है उसका cube आख हो थो भी क्या एक single digit number ही आया cube क्यूब क्यूब के हूं find करते है तो तो किस्कना आता 결국 8 आता है कि इस इंपॉर्टिंग नहीं है तो हम उचको डिसकर्स नहीं करेंगे यहां पर आपके एक्सराइब 7.2 खतम होती है और इसे के साथ हमारा चाप्टर 7 भी खतम होता है तो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट चेप्टर डिसकर्स करेंगे